दोस्तों कैसे हैं आप आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफी यूनीक और काफी बैस्ट होने वाली है मेरे पास काफी सारी कमेंड्स हमेशा आती रहती हैं कभी एक कमेंड्स तो कभी दो कमेंड्स तो सभी comments को मैं read भी करता रहता हूँ, कभी कभी reply नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि आज कल थोड़ा सा setup पर फिकाम चल रहा है, तो यहां पर वो comment कुछ इस प्रकार से थी, कि कौन सा multimeter सबसे best होता है, यानि कि जब हम इस field पर बिल्कुल नए होते हैं, तो हमां कौन सा multimeter खरीद अगर आप इस video को पूरा जरूर देख लेंगे, तो आपको अच्छी तरीके से यह सब चीजे मैं समझा दूँगा, सस्ते से सस्ता और महंगे से महंगा multimeter यहां पर मैंने रखा हुआ है, और भी कई सारे multimeter मेरे पास है, लेकिन जो basic multimeter है, यहां पर मैंने रखे हुए है, अ लेकिन इसके साथ कुछ सावधानियां भी बरतनी बढ़ती है, अगर आप DC के range पे गलती से AC को चे कर लेते हैं, तो आपको multimeter खराब हो सकता है, अगर आप बजर के range पे AC या DC चे करते हैं, तो आपको multimeter खराब हो सकता है, यहां पर इस multimeter के खराब होने के chances काफी ज्यादा होते हैं, और कापी condition में जब खराब होता है, तो repair भी नहीं हो पाता है, repairing का वीडियो तो मैं already कमना चुका हूँ, लेकिन कुछ condition में repair भी नहीं हो पाता है, आपके साथ भी यह problem जरूर आया होगा, कि आपके साथ yellow multimeter अगर आप काम करते होंगे, तो आपका कभी ने कभी गल 800-800 का यह मिल जाता है, और 2500 रूप texted का मिल जाता है, लगभग यह भी 2000 रूपे का, यह last वाला है, सभी में क्या खास बात है, इससे थोड़ा higher range में चलते हैं, यह आपका इससे थोड़ा सा अच्छा है, और protection भी इसमें अच्छा है, और कुछ extra feature हमें में मिल जाते हैं, यह प्रइट रही इससे हाइक थोड़ा सा quality की बात अब बात करते हैं इन दोने को खटा देता हूं क्योंकि इनका मैं पूरा आपको बता चुका हूं और इनको चलाने का की video मैं अल्रेटी अपने चैनल पर डाल जुका हूँ सभी मल्टीमिटर का उनको भी मैं इस वीडियो को डिस्क्रापिसमां डाल दूंगा इनको हटा कि आपको इन तीनो मल्टीमिटर का बताता हूं इन तो है एक जिन हमाराई कि दोस्तो ये आतो मल्टीमीटर होते हैं आपको तीनो City ऑमारखा हुआ देख़ रहा हुगा auto multimeter है सबसे खाज बात होती है कि यहाँ पर auto जीए नहीं में तो यह कभी खराब नहीं होता है auto अगर आप गलती से dc डाल देती है तो भी वह dc आपको में से करके देखाए गा और direct फिर में आपको AC पर भी लगा दूँगा इस multimeter का यहाँ पर देखिए फिर last में निचोड के बताऊंगा कि आपके लिए सबसे best multimeter कौन सा रहेगा अगर आप सीख रहे हैं तो अब यहाँ पर auto की range पर है इस वाले multimeter पर दिखा रहा हूं ठीक है यह देखिए plus और minus मैंने यहाँ पर लगा लिया तो यहाँ पर direct DC दिखा देगा है त्री वोल्ट इसके अंदर है 3.0708 वोल्ट यहाँ पर अभी इसके अंदर मौजूद है और यहाँ पर कॉर्न में देखेंगे तो DC यहाँ पर लिखा हूँ है ठीक है यह देखिए DC इसके अंदर के रेले होती है ज अगर यहाँ पर मैं चली बजर की रेंज पर दिखा दिखा दए हो direct auto से बजर पर स्विच कर जाएगा देखिए यह बजर पर स्विच कर गया है resistance करते तो रेजिस्टेंश पर स्विच कर जाएगा खासकर auto mode आपका DC हाई DC और हाई AC के लिए यहाँ पर सबसे बहतर यहाँ काम करता है गलती कहाँ पर होती है एसी पर होती है यहाँ पर एक switchboard है मेरे पास देखिए 220 वोल्ट इसमें एसी आ रहा है और अचानक से इसको ऑटम मोड में 220 वोल्ट एसी पर डाल दूगा तो यहाँ पर 220 वोल्ट पर दिखा रहा है उपर देखिये यह देखिये एसी तो यहाँ पर ये सबसे बड़ा फाइदा होता है अगर आप नए हैं तो इसी प्रकार के और वाले मल्टिमेटर का हमें सस्तमान कीजिगा पहली पहली बार आपको थोड़ा सा सा दिक्कत हो सकती है लेकिन मेरी कोई फी वीडियो देख लीजिए एक ही वीडियो में आपको टूटली किसी भी मल्टी मेट को चलाना आ जाएगा वह आपको वाला कोई सा भी हो आप असानी से उसे चला सकते हैं इसको आफ करके मैं यह टच वाल आइडिक है इसको चलाने का वीडियो भी मैंने अल्लेडी बना हुआ है अगर आप चाहते हैं तो से बहुत देख लिएगा यह भी आपका एक और वाला मल्टी मीटर है अब आपको मैं कौन सा मल्टी मेटर अच्छा रहेगा वह रिकमेंड करूंगा देखिए कि किसी भी कंपनी के साथ मेरा पेट प्र लागर करता हूं वीडियो के अधर तो इनी मल्टी मीटर स्का इसमाल करता हूं यह मेरे लिए सबसे बैस्ट ऑप्जन मतलब ये मेरे लिए सबसे बैस्ट होते हैं अब यहां पर कि दिखिए आप से पहले चलिह बजर ही आपको दिखाऊंगा यह बजर है और इसा मैं आपक पर्फूमेस और रिस्पोंस काफी फास्ट है यह देखिए अभी डेयर एक पर देखिएगा काफी चोटी प्रोब इसकी देखिए कि नहीं एक सो स्तानवे अठानवे दो सो चार वोल्ट एसी आ रहा है प्रू आर्मेस प्रू रीडिंग यहां दिखाता है ठीक है इसकी नोब थोड़ी सी छोटी है आग की टॉप वरना ही हिल रहा है बार-बार चलिए इसको सही से मैं करक कर लेता हूं एक मिन हां लाइट आ रह है इसके प्रूब थोड़ी छोटी इसलिए यहां पर सही से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है चलिए एक सो कितना 160 दिखा रहा है तो यहां पर इतना यह एसी को दिखा रहा है ठीक है तो इस तरीके से यहां पर हम इसकी टेस्टिंग कर सकते हैं और एक चीज है एक और हमारे प्रूब्स यह है ऊटो की रेंज पे इसको हम चेक करेंगे क्यों यह फिर कोमन यह वोल्टेज का डैट हम एक की टेस्टिंग करेंगे आटो की रेंज पे सथ आपको दिख रहा होगा इसकी प्रूब्स ठीक है यह थोड़ा सा लंबी है नोप सॉरी देखिए दोसो चौबी तो यहां पर टू डिखा पारा था अब आएगा दोसो पांच भूल्ट देखिए अब ठीक है दोसो पांच भूल्ट भी आ रहा है तो इस तरीके से हम एसी के टेस्टिंग कर लेते हैं चलिए बार इसमें भी आपको दिखा देता हूं तो अब तो बार से वैर हिल रही थी तो इस तरीके से हम इन मल्टी मीटर में आटो की रेंज में कुछ भी असानी से चेक कर सकते हैं अब बात करते हैं कौन सा मल्टी मीटर आपके लिए सबसे बैस होगा यहां पर जितने भी मल्टिमीटर रखे हुए सभी के सभी थोड़ा सा बजेट में होते हैं जितने भी ऑटो वाले आते हैं थोड़ा समयंगे आते हैं 500-700 रुपए के उपर से आपको मिलते हैं लेकिन अगर एक बार पैसा इंवेस्ट कर लेते हैं तो मल्टिमीटर आपका ला आप AC DC कुछ भी इसमें चेक करो गलती से तो आपका यह कभी भी कोई भी खराब नहीं होगा सिर्फ ऑटो वाले ठीक हैं बाकि इन दोनों के चांसे खराब होने के काफी ज्यादा होते हैं क्योंकि इनमें एक एक एकुरेट फंक्शन दिया होता है जहां पर AC आपने कि अगर आपके पास बजट है तो हजार रुपे से उपर के सबसे अच्छी मल्टिवेटर सभी सभी देहें बात रही इनको चलाने का वीडियो तो सभी को चलने का वीडियो मैं दे चुका हूं उनको आप देख लिए का मैं कीजिए भी मल्टिमेट को रिकमेंड नहीं करू क्योंकि यहां पर इसमें Auto Mode के साथ अधर इसमें अलग से आप चाहें तो अपने हिजब से इसमें mood को Select कर सकते हैं जैसे और अधर अपने MPR चेक करना है हट चेक करना है और अलग से कोई सेप्ट आप्सन पर अपने स्वीच होना है तो यहां पर यह मल्टिमेटर के लिए ब Bluetooth भी option दिया गया है इसमें वो तो एक अलग सी बात है वो तो other feature आप जो भी ले रहे हैं उसमें आपको मिल जाएगा तो वो आपका फायदा रहे गए लेका पहले बात इसमें एक बैगलाइट का भी option है अंधेरे में भी काम कर सकते हैं वैसे option दिया गया अच्छी बात है ये बाके Bluetooth का भी option है Bluetooth से आप mobile पर कनेक करके mobile पर भी आप multimeter की तरह काम कर सकते हैं उसका वीडियो मैं उलेडी बना चुका होचको देरोड देख लेगा अब आप comment करके बताएए आपके लिए सबसे best multimeter कौन सा है बाकी मैं यही कहूंगा जब भी आप multimeter लेंगे तो auto वाला ही mult centimeter ले लिजीगा और यह multimeter आपके कितने खराब पड़े हैं कितने खराब हुए comment करके ज़रूर बताना आपकी comments का मैं हमें साब वेट करता रहों प्लीज कमेंट लिजीगा thanks for watching